श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दोस्तों, आज yogini ekadashi है और इसी प्रकार आज हम आप लोगों को एक छोटा सा उपाय पूज्य गुरुदेव के द्वारा बताया गया अवश्य ही बताने वाले हैं। दोस्तों, इस उपाय को आप लोगों को yogini ekadashi के दिन किसी भी समय कर सकते हो। दोस्तों, इस कार्य को करने मात्र से आपकी जो भी मनोकामना होगी वह मनोकामना जल्द से जल्द ही पूर्ण होगी। मात्र तुलसी जी के सामने आप लोगों को इस छोटे से अचूक उपाय को करना है। किस प्रकार से करना है वह इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे, लेकिन अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द ही चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो लाइक कर ले, हर बार की तरह कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखें। तो दोस्तों, आप लोगों को इस कार्य को करने के लिए सबसे पहले एक तुलसी की लकड़ी लेनी है। तुलसी की सूखी हुई लकड़ी आप लोगों को लेनी है और सूखी हुई तुलसी आप की लकड़ी आप लोगों को लेने के बाद में उसे आप लोगों को शुद्ध देसी घी में भिगो लेना है। जैसे गाय का होता, गाय का घी उत्तम माना जाता है और उसी को लेना है। गाय के घी में उस लकड़ी को भिगोकर आप लोगों को आपके घर में भगवान श्री हरि विष्णु की अगर प्रतिमा हो तो उसके सामने एक दीपक उज्ज्वलित कर देना है और फिर आप लोगों को उस दीपक को उज्ज्वलित करते समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप करना है। साथ ही अपनी जो भी कामना है, जो भी आपकी मनोकामना है, उसको आप लोगों को बोल देना है और उस दीपक को जला देना है। इतना सा कार्य करने मात्र से दोस्तों आपकी जीवन की जो भी मनोकामना होगी वो जल्द से जल्द पूर्ण होगी। साथ ही साथ आप लोगों को भगवान श्री हरि विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त होगा। इस छोटे से प्रयोग को अवश्य करें, बहुत ही कारगरी होगा। हम आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। श्री शिवाय नमस्ते।